Welcome everyone to this brand new video right here. और आज इस वीडियो में हम देखने वाले PHP का सिंटेक्स के बारे में। तो हर लैंग्वेज का एक अपना सिंटेक्स होता है और हर लैंग्वेज का अपना एक तरीका होता है लिखने का, ठीक है। कुछ उसके रूल्स होते हैं, कोई तरीके होते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं कि PHP का सिंटेक्स क्या है। Now guys, before we start, make sure to subscribe to my another channel Code Easy Academy. आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे भी बहुत इंटरेस्टिंग सी वीडियो आने वाली है। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस पर भी सब्सक्राइब करो यार, उस पर भी सब्सक्राइब करो। और अगर आपको ये वीडियो हेल्प करती है तो प्लीज़ एक लाइक करके कमेंट ज़रूर करना। और इन वीडियोस का जो पेस है ना, वो मैं बहुत स्लो रखने वाला हूँ। इवन अगर आप एक सेवन्थ क्लास के, एट्थ क्लास के बच्चे भी हो ना, इवन फिफ्थ क्लास के भी बच्चे हो ना, अगर आप इनको फॉलो करते हो आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। उतना ईजी मैं इस ट्यूटोरियल्स का पेस रखने वाला हूँ। तो बस आराम से देखो और चीज़ों को समझते जाओ और साथ साथ करते जाओ, सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। तो ये हमारी कल जो है, कल हमने ये PHP फाइल बनाई थी, उसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको सब चीज़ें क्लियरली दिखाई दे, ठीक है। तो PHP को हम लिखेंगे कैसे? हमने फाइल तो बना ली, बट PHP को हम लिखेंगे कैसे? तो आपको PHP लिखने के लिए सबसे पहले ये लिखना होगा, ठीक है, और ये आपको करना होगा। मतलब कि PHP को हम ऐसे स्टार्ट करते हैं और PHP को हम ऐसे क्लोज करते हैं। अब जो भी कंटेंट है वो सारा कंटेंट इसके अंदर जाएगा, ठीक है। तो आपको PHP का कोई भी अगर कोड लिखना है तो वो कहाँ जाना है? ये सिंटेक्स के अंदर, ठीक है। ये आपको करना ही होगा, अगर आप ऐसा नहीं लिखोगे तो आपका कोड काम नहीं करेगा। तो मैं आपको एग्जाम्पल दे के बता देता हूं कि ये काम कर रहा है। मैं यहाँ पे लिखता हूं इको और यहाँ पे लिख देता हूं हेलो वर्ल्ड, ठीक है। इको हेलो वर्ल्ड यहाँ पे मैं कर देता हूँ। उसको मैंने किया सेव, सेव करके यहाँ जाता हूँ और राजदीप डॉट PHP पे जाके रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे मेरा हेलो वर्ल्ड चल रहा है। इसका मतलब कि मेरा कोड यहाँ पर काम कर रहा है। तो आपको सबसे बेसिक जो चीज़ है, जब भी आपको PHP लिखना है ना, इसको अभी आप दो मिनट के लिए भूल जाओ, चाहो तो आपको इस तरीके से PHP को स्टार्ट करना है, क्लोज करना है। ये लास्ट में आपको PHP लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे PHP लिखने की ज़रूरत नहीं, बट स्टार्टिंग में आपको इस तरीके से आपको स्टार्ट करना है PHP को और यहाँ पे इस तरीके से क्लोज करना है PHP को। Now this is really important, आपको जहां भी PHP लिखना है आपको ये करना होगा, ठीक है। तो I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। इको क्या है ये मैं सब आपको और आगे वाली वीडियो में बताऊंगा, बट मैं इस वीडियो में आपको बेसिक बता देता हूँ कि इको बेसिकली एक आउटपुट करवाने के लिए हमारे पास होता है, है ना, राइट करने के लिए कुछ भी हमारे पास होता है। इको का मतलब होता है कि सिर्फ यार ये वाला जो टर्म है उसको लिख दो, उसके लिए हम इको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मैं मल्टीपल इको यूज़ कर सकता हूँ यहाँ पे, This is Rajdeep Dhakad, ठीक है। तो गया सेव, यहाँ गया रिफ्रेश किया, दिस इज़ राजदीप धाकड़, ठीक है। तो इस तरीके से आप चीज़ों को प्रिंट करवाते हो PHP में। अब इसके अंदर मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप को अगर html को और PHP को साथ में लिखना हो तो उसके लिए आप क्या करोगे, तो बहुत सारे लोगों के मन में आइडिया होगा कि हमें index.html file बनानी पड़ेगी, ठीक है। बट अगर आप index.html file बनाते हो ना तो उसके अंदर आप सिर्फ html लिख पाओगे, उसके अंदर आप PHP नहीं लिख पाओगे। अगर आपको html और PHP दोनों साथ में लिखना है, जो कि आप लिखोगे, क्योंकि जो भी आपका आउटपुट होगा वो तो आप html file पे ही लेके आओगे, html के थ्रू ही आउटपुट लेके आओगे, तो html और PHP के फ्यूजन तो ज़रूरी है। तो इसी वीडियो में मैं थोड़ा सा उसके बारे में बात करना चाहता हूँ। अगर आपको html और PHP साथ में लिखना है ना, तो सबसे पहले आपकी फाइल का जो एक्सटेंशन है वो डॉट PHP होना चाहिए। Index.html, about.html काम नहीं चलेगा, आपको डॉट PHP का एक्सटेंशन वहां पे लगाना पड़ेगा। डॉट PHP का एक्सटेंशन नहीं लगाओगे तो आपकी फाइल सर्वर पे रन नहीं होगी, जो आपका इंजन होता है जो इस चीज, जो इस फाइल को प्रोसेस करता है वो करेगा नहीं, ठीक है। तो आपको PHP लगाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब आपको क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं html ले लेता हूँ, ठीक है। ये html का मेरा डॉक्यूमेंट है, इसको थोड़ा सा छोटा करता हूं मैं, इसको मैंने सेव कर लिया। यहाँ पे मैं एक एच वन ले लेता हूँ, ठीक है। एच वन में लिख लेता हूँ this, this is a heading, ठीक है, हेडिंग, uh, और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ इन html, ठीक है। html की एक हेडिंग है, ये मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, तो ये this is a heading in HTML। अब मुझे इसके अंदर PHP लिखना है, वो मैं कैसे लिखूंगा? बहुत सिंपल है, html के अंदर PHP लिखना बहुत सिंपल है। क्या करना होगा सिंपली हमें, मैंने आपको बताया PHP लिखना स्टार्ट कैसे करते हैं, और यहाँ पे ये मैं अब इसके अंदर जो भी PHP लिखूंगा वो यहाँ पे मेरा PHP output कर देगा। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ अगेन इको, ठीक है, और यहाँ लिखता हूँ मैं हेलो वर्ल्ड, ठीक है। इसको किया सेव, यहाँ गया, रिफ्रेश किया, तो आप देखोगे this is heading in HTML और हेलो वर्ल्ड, एक्चुअली मैं इसको हेलो वर्ल्ड इन PHP कर देता हूँ, ठीक है। इसको किया सेव, यहाँ गया, रिफ्रेश किया, हेलो वर्ल्ड इन PHP। तो आप देखो कि ये हमारा डॉक्यूमेंट आपको html जैसा दिख रहा है, ठीक है, बट ये PHP का डॉक्यूमेंट है। PHP जहां भी लिखना है ना, दो रिक्वायरमेंट का ध्यान रखना है। पहला तो आपका फाइल का एक्सटेंशन डॉट PHP होना चाहिए, दूसरा आपको ये वाला टैग स्टार्ट करना है PHP का और ये टैग को क्लोज करना है। इसके अंदर जो भी चीजें लिखोगे ना वो ही काम करेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे कुछ मिस्टेक कर देता हूँ, और इसको यहाँ पे जाकर रिफ्रेश करता हूँ तो देखो यहाँ पे एरर दे रहा है, parse error, syntax error, unexpected hello world in PHP, T constant, escaped string, blah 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 blah, ठीक है। तो ये एरर मुझे यहाँ पे मिलेगा। तो कहने का मतलब ये कि हमारा यहाँ पे ये रन हो रहा है। मैं इको करूंगा तो it will going to work fine here, ठीक है। तो इस तरीके से हम PHP को html के साथ जो है वो एम्बेड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होगा, आराम से आप लिख सकते हो इसको, ठीक है। तो guys that's it for this video. बहुत बेसिक वीडियो थी और मैं इन वीडियोस का पेस बहुत आराम से और बहुत ही ईजी रखने वाला हूँ ताकि सभी लोगों को समझ में आए। And my goal is to create the best back end tutorials. और अगर आप इस सीरीज को फॉलो करते हैं ना, ट्रस्ट मी, आप बहुत अच्छे backend डेवलपर बन जाओगे, that is my promise, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आया तो यार लाइक कर दो वीडियो को, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो और एक कमेंट डाल के बताओ जरूर, ठीक है, कि कैसा लगा video. And I will see you guys in next video. Bye bye.